Hello and welcome to the studio traders. Grasim को आज के दिन हमने trade किया है एंड आपको याद होगा आज से एग्जैक्ट दो दिन पहले भी हमने ग्रासिम को trade किया था एंड बाई साइड में ही trade किया था, एग्जैक्ट सेम लेवल से trade किया था। उस दिन भी अच्छा मूव दिखाया था और आज के दिन भी देखिए इसने 1.79% का मोमेंटम दिखाया। हालांकि ज़्यादातर stocks हमारे साइड में रहे थे। डे टाइम फ्रेम पर आपको याद होगा, देखिए इसके अंदर एक कैंडल हमारी अभी भी मार्क्ड है, वो है मेरी ये हाईलाइटेड कैंडल जिसका हमने हाई मार्क किया। बाकी की जो ये वाली जो कैंडल है हमारी, इस कैंडल के हाई से ही हमने इसको एक सितंबर को भी trade किया था और आज भी हमने trade किया था। एग्जैक्ट देखेंगे price यहाँ से डाउन साइड की तरफ गिर रहा है और यहाँ से अप साइड का मोमेंटम आया है। फॉलोइंग रोज trading strategy इसी के ऊपर हमने trade भी एग्जीक्यूट किया था उस दिन भी और आज भी जो trade एग्जीक्यूट किया है सेम strategy और सेम एनालिसिस को ही मानते हुए हमने इस स्टॉक को trade किया था। फॉलोइंग रोज के बारे में आगे चल करके अभी हम डिस्कशन करेंगे। इसके ऊपर दो वीडियोज़ हम पहले ही अपलोड कर चुके हैं। वीडियोस का लिंक आज फिर हम डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे, आप देखिएगा। बहुत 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 ज़्यादा वो स्टडी आपकी हेल्प कर सकती है intraday trade एग्जीक्यूट करने के लिए। आज की ट्रेड बुक अपनी ओपन कर लेते हैं। हालांकि इस स्टॉक ने डाउन साइड का मोमेंटम बिल्कुल भी हमको नहीं दिखाया, एक अच्छा मूव हमें पूरे दिन इसने अप साइड की तरफ ही दिखाया है। यहाँ पर पासवर्ड्स वगैरह पुटअप करते हैं, सो लॉग इन, ओके ठीक है। सो पोजीशन बुक, पहले पोजीशन बुक अपनी ओपन करेंगे। ओवरऑल हमारा twelve thousand one hundred and seventy five rupees का प्रॉफिट है ग्रासिम के अंदर का। अपने ग्रुप में भी हमने जो stocks दिए थे बाई साइड की तरफ के stocks थे, लेकिन उन्होंने कोई मोमेंटम में शो नहीं किया, कोई कंफर्मेशंस नहीं दी। ग्रासिम को हालांकि पिछले तीन दिन से हम वॉच कर रहे हैं, एक अच्छा मूव हमें इसके अंदर एक्सपेक्ट हुआ वहाँ पर, क्योंकि कंफर्मेशंस नहीं थे इसलिए ग्रासिम को trade कर दिया। ऑर्डर बुक ओपन करेंगे। ऑर्डर बुक में आप देखिए 500 क्वांटिटीज़, हालांकि छः रुपये कुछ पैसे का स्टॉप लॉस आया था, क्वांटिटीज़ ज़्यादा ही हम एग्जीक्यूट कर सकते थे, बट क्योंकि साइडवेजनेस मॉर्निंग में दिख रही थी जिस वजह से हमने क्वांटिटीज़ कम की। 500 क्वांटिटीज़ को हमने trade किया था। हालांकि मूव अच्छा हुआ, ट्वेल्व थाउजेंड के अराउंड जो अपना प्रॉफिट हुआ आज हमने बुक किया। इसको रिफ्रेश कर लेते हैं, परफेक्ट, ठीक है। One six eight seven point four zero यहाँ पर अपनी एंट्री थी, one six eight one point five zero पर हमने अपना स्टॉप लॉस लगाया था एंड प्रॉफिट्स हमने बुक किया one seven double one point seven five पर प्रॉफिट्स को बुक किया था। वापस पोजीशन बुक में चलेंगे। ओवरऑल जो आज का प्रॉफिट है टेन ट्वेल्व थाउजेंड के अराउंड का प्रॉफिट था। सो, अभी आज की वीडियो हम लोग क्या देखेंगे ना कि फॉलोइंग रोज trading strategy होती क्या है, किस तरह से हम इसको trade कर सकते हैं, ये रिपीटेड होगा, कैसे हम इसको trade करेंगे एंड लोअर टाइम फ्रेम पर आज के trade को लेकर के क्या कंफर्मेशन थी, ये सारी चीज़ें हम लोग देखेंगे। तो थैंक्स एंड आई होप कि वीडियो आज का ज़रूर से ज़रूर आपको अच्छा लगेगा। इसको ज़रूर लाइक कीजिएगा और चैनल पर अगर नए हो तो चैनल को Subscribe कीजिएगा। ग्रासिम को पहले डे टाइम फ्रेम पर देखेंगे। देखिए डे टाइम फ्रेम पर जब हम ग्रासिम को देख रहे हैं, यहाँ पर अभी हमने आपसे क्या कहा, किस तरह से ये तीन कैंडल्स 26, 29 और 30, 30 अगस्त, इन तीनों में ही क्या हुआ है कि वॉल्यूम्स मेरी डाउन साइड की तरफ डिक्रीज हुई हैं, वो गिरी हैं। इस सिस्टम में करते क्या है हम लोग कि ये वाली जो कैंडल होती है ना, इनके हाइज लोज बड़े इंपॉर्टेंट होते हैं इस पूरी फॉर्मेशंस के। सो, यहाँ पर हमने क्या किया कि इस कैंडल का हमने हाई मार्क लिया और ये सिर्फ ग्रासिम में नहीं, आप किसी भी स्टॉक में किसी भी टाइम फ्रेम पर लगा दो, इसका यूज़ आप डे पर भी कर सकते हो, इसका यूज़ आप आवरली टाइम फ्रेम पर भी कर सकते हो, कोई भी स्टॉक हो, कोई भी टाइम फ्रेम हो, किसी पर भी ये चलता है।
बस ये याद रखना होगा कि यहाँ पर कौन सी कैंडल हमारी इंपॉर्टेंट होती है, यानी कि फर्स्ट की कैंडल और जो लास्ट की कैंडल हुई थी, दोनों कैंडल्स इंपॉर्टेंट होती है हमारी। हालांकि लास्ट trading सेशन में भी जो हमने ट्रेड एग्जीक्यूट किया था अपना, वो सेम कैंडल को ही अपनी रेफरेंस कैंडल मानते हुए ट्रेड एग्जीक्यूट किया था। एंड आज भी जो हमने ट्रेड किया सेम price और सेम कैंडल के हाइस को अपनी रेफरेंस कैंडल मान करके ट्रेड अपने एग्जीक्यूट किया था। जब हम डिस्कशन कर रहे हैं कि किस तरह से हमें लेवल्स अपने आइडेंटिफाई करना, तो उसके लिए तो ये एक टूल की तरह काम कर जाएगा आपका कि एक टूल है कैसे हमें लेवल्स निकालने होंगे। लेकिन इन लेवल्स के ऊपर रीडिंग जब करने की बारी आती है तो हम रीड कैसे करेंगे, कैसे price को रीड करेंगे, ये आप समझ पाओगे। देखिए छोटी छोटी टेक्निक्स हैं, उन टेक्निक्स को फॉलो अप करना पड़ेगा। प्लस जब आप मार्केट में समय दे रहे हो ना, थोड़ा थोड़ा जब आपको एक्सपीरियंस गेन होता जा रहा है तो उससे भी बहुत सारी चीज़ें समझ में आती हैं। अब जैसे ये हमारी 26 की कैंडल है, यहाँ पर क्या हुआ था कि price मेरा 26, 29 और 30 सितंबर, फर्स्ट सितंबर को price हमारा अप साइड की तरफ इसने निकलने की कोशिश की। यहाँ पर हमने देखा कि price अपने Resistance को ब्रेक कर रहा था लोअर टाइम फ्रेम के अंदर और हमने अप साइड की तरफ ट्रेड एग्जीक्यूट कर दिया। हालांकि price जब अप मूव दिखा रहा था तो इसने लोअर टाइम फ्रेम पर कई सारे सपोर्ट्स फॉर्म कर दिए थे ग्रासिम के अंदर फर्स्ट ऑफ सितंबर को। ये देखते हुए ही हम यहाँ से बाहर निकल गए। हालांकि उस दिन भी मार्केट हमारी पूरी तरह से साइडवेज ही थी। आपको याद होगा निफ्टी के मोमेंटम पिछले तीन दिन से पूरे के पूरे साइडवे मूव में ही अपनी निफ्टी मूव कर रही है। यहाँ देखिए ये ये वाली कैंडल्स, तो यहाँ के बाद में हो क्या रहा है कि price हमारा पूरी तरह से साइडवे मूव ही शो कर रहा है, कोई बड़ा मूव आप इसके अंदर देख नहीं पा रहे होगे। यहीं पर हम एग्जिट हो गए तो करीब पाँच या छः हज़ार रुपये के आसपास का प्रॉफिट हम यहाँ से बुक करके निकल गए थे चुपचाप। लेकिन यही लेवल हमारा वो वाला है जब हमने आज भी सेम जगह से अपने ट्रेड एग्जीक्यूट किया। जब आप आगे की तरफ आओगे तो ये देखिए, ये मेरी डे टाइम फ्रेम की कैंडल्स थी एंड हायर टाइम फ्रेम के लेवल्स हमारे यही थे। इसके बाद में क्या हुआ है कि जैसे ही price हमारा लोअर टाइम फ्रेम पर हाई से लो की तरफ आया और अगेन जब ये अप साइड की तरफ अपने स्विंग्स को ब्रेक करके निकलने लगा, मतलब एक डाउन साइड का मूव दिखाया, एक अप, अगेन लो और हाइस, मतलब मेरे स्विंग्स को इसने ब्रेक कर दिया। अब लोअर टाइम फ्रेम पर कौन सी चीज़ें ऐसी हैं जो कि देखने वाली होती हैं, जैसे कि हम कल से और आज के ट्रेड्स को, यानी कल के जो मूव्स हैं और उनको आज के मूव से अगर हम कंपेयर करेंगे तो क्या मिलेगा। ये मेरे Resistance लेवल्स हैं। कल इन्हीं पॉइंट्स पर देखिए, कल मार्केट ने हमें ये Resistance लेवल एक डिफाइन करके दिया। price ने जैसे हाई ब्रेक कर दिया, price हमारा ऊपर की तरफ चला गया, है ना, क्योंकि ये Resistance लेवल था कल के लिए। price ने इस Resistance लेवल को अपसाइड की तरफ ब्रेकआउट किया और इसको एक सपोर्ट बना दिया। क्या इन्हीं रेंजेस को हम आज भी अपने काम में ले सकते हैं, वर्क में ले सकते हैं? आप देखिए कि कल के ये तो Resistance पॉइंट्स हो गए और आज भी price ने जो Resistance आइडेंटिफाई किया, जो Resistance फॉर्म किया, वो यही वाले Resistance लेवल निकल के आए, मतलब कि सेम लेवल स्विंग्स हमारे निकल के आए, ये वाले और ये वाले ही।
ओके, इतनी सी चीज़ हमें क्या पता चला कि कल के ये वाली रेंज और आज की रेंजेस हमारी सेम जगह पर फॉर्म हो रही है, ठीक है। अब ये मेरी 915 की कैंडल है, price ने क्या किया, सबको हम डिलीट कर देते हैं, जितनी मार्किंग्स हैं चलिए सबको हम डिलीट कर देते हैं। अब 915 के नीचे जैसे ही हमारा price निकला, इसने क्या मोमेंटम हमें शो किया, देखिए price ने एक ब्लैक कैंडल फॉर्म की और price फिर इस कैंडल के नीचे क्लोज नहीं हो पाया है। यहाँ पर देखिए इस कैंडल के नीचे मार्केट क्लोज नहीं हो पाई है। आज का लो और इसके बाद में कल मार्केट ने क्लोज होते होते यहाँ पर, यानी कि ये वाली जो कैंडल सबसे लास्ट वाली कैंडल थी, इसका जो लो लगा था ये 1681.20 था। मतलब कि ये एक सपोर्ट एरिया बना। मार्केट ने आज हमारे कल के इन सपोर्ट एरियाज को देखिए, है ना, ये कल के हमारे सपोर्ट एरियाज है, यहीं से price हमारा अपसाइड की तरफ गया और आज भी price हमारा सेम लेवल तक नीचे की दिशा में गिरा है। लो हाई अगेन ये लो, है ना, यानी कि सेम लेवल पर price ने सपोर्ट लिया। यहाँ से जब ये अपसाइड की तरफ गई तो इसने एक स्विंग फॉर्म किया, अगेन ये एक स्विंग, और price ने इस वाले स्विंग को ब्रेकआउट कर दिया, जो कि अपने ट्रेड एग्जीक्यूट करने की जगह बनी। अब इसको समझ पा रहे हो, बिल्कुल कंफ्यूज नहीं होना है। देखिए कल मार्केट ने क्लोज होते होते इस कैंडल के थ्रू अपना एक लो लगाया। अगर हम कल की 325 की कैंडल और 1681.20 इसको एक सपोर्ट एरिया अपना मानते तो आज इस सपोर्ट एरियाज पर हुआ क्या है, 915 की कैंडल हाई एंड आज का हमारा सपोर्ट एरिया क्लियर है, मतलब price ने लोज लगाए। और इसके बाद में क्योंकि हाई टाइम फ्रेम पर हम लोग देख चुके हैं ना कि price अपने Resistance को ब्रेक कर सकता है, क्योंकि हमारा व्यू भी बाई साइड में है एंड ग्रासिम को देखते हुए इसने कोई भी सपोर्ट एरियाज अपने ब्रेक नहीं किया और कल के सपोर्ट पर ही ये रिजेक्ट हो गया। और रिजेक्शन के समय में जो इसने स्विंग लगाए, ये वाला स्विंग बना, देखिए एक ब्लैक कैंडल, इसके बाद में देखिए एक रिजेक्शन, रिजेक्शन के बाद में अप साइड की तरफ price गया, एक स्विंग लगा और price ने ब्रेकआउट मार दिया इस जगह से। यहाँ पर भी देखिए वॉल्यूम्स इंक्रीज हुई हैं एंड जिस कैंडल ने ब्रेकआउट मारा है इनकी भी वॉल्यूम्स इंक्रीजिंग फॉर्म में बनी हुई हैं। ये काफ़ी अच्छे कंफर्मेशंस होते हैं जब किसी भी ट्रेड के अंदर हम एग्जीक्यूट या एग्जीक्यूशन होना चाहते हैं या फिर किसी भी ट्रेड के अंदर एंटर होना चाहते हैं। डे टाइम फ्रेम पर ऑलरेडी हम लोग स्ट्रांग है कि ये एक सपोर्ट एरिया है और हायर टाइम फ्रेम के इन्हीं लेवल्स पर price ने जब लोअर टाइम फ्रेम पर अपने स्विंग्स डिफाइन करने शुरू किए तो हमने क्या किया कि कल के जो सपोर्ट एरियाज थे इसके पास में ही हमने कहीं ना कहीं अपने स्टॉप लॉस रखे और जैसे ही price ने अपने स्विंग्स को ब्रेकआउट किया ना, यहाँ से हमने अपना ट्रेड एग्जीक्यूट कर लिया। तो काफ़ी अच्छा मोमेंटम हमको इससे मिला। दूसरी चीज़, अब जब यहाँ पर हम लोग डे टाइम फ्रेम पर वा-, वापस आएंगे तो देखिए क्या चीज़ें हुई हैं। आज के इस video में मेन टॉपिक अपना जो है वो फॉलिंग रोज के ऊपर है। बहुत बार हम ये सिस्टम आपको बता चुके हैं, सेम सिस्टम से आज भी हमने ट्रेड एग्जीक्यूट किया, तो कोई बहुत ज़्यादा मुश्किल नहीं होनी चाहिए आपको इसे समझने में, है ना। अब इसमें देखिए होता क्या है, अगर आपने वो वाला video नहीं देखा है तो इसमें बेसिकली होता क्या है, इसको इन शॉर्ट हम फिर से समझा देते हैं कि तीन कैंडल्स हम लोग लेकर के चलते हैं। फर्स्ट, सेकंड और थर्ड, इनमें तीन वॉल्यूम्स हैं। अब ये तीन क्यों हैं? सिस्टम्स हैं। देखिए तीन क्यों है, पाँच क्यों है, जितने भी आगे काफ़ी सारा सिस्टम है जो कि जब ट्रेड वगैरह एग्जीक्यूट करते हैं या एनालिसिस करना जब स्टार्ट करते हैं तो बहुत सारी चीज़ें देखनी होती हैं, उनके सबके ऊपर हम डिस्कशन नहीं कर सकते क्योंकि पब्लिक वीडियोस हैं ये। आप इतना समझिए कि तीन वीडियोज़ जो, तीन वॉल्यूम्स बार होती हैं इसके अंदर। इसके बाद में price इसे कैंडल में कम, like volumes, normal volumes, again next जो Volume बन रही है कम Volume होगी और इसके बाद की जो वॉल्यूम्स बन रही है कम है, मतलब इंटरेस्ट कम हो रहा है। फर्क नहीं पड़ता कि बायर्स के इंटरेस्ट हैं, लोज अपने सेलर्स के इंटरेस्ट हैं, बट इंटरेस्ट कम हो रहा है। अब price के ये तीनों ही कैंडल्स जो रेंजेस फॉर्म कर देती हैं, जो भी प्राइजेस हमारे बनते हैं वन, टू और थ्री, ये तीनों ही एरियाज हमको एक बहुत बेहतर, एक बहुत बेहतर Resistance और एक बहुत बेहतर सपोर्ट पॉइंट्स निकाल करके दे देते हैं। क्लियर है? अब जैसे ये Volume, सेंट्रल वाली Volume और ये थर्ड Volume, इस कैंडल के हाइज और लोज डिपेंड करता है हम कब कौन सी जगह पर इन कैंडल्स को मार्क कर रहे हैं, तो कब हमें हाइज मार्क करना है और कब लोज मार्क करने हैं इस कैंडल के। इसके बाद में थर्ड वाला जो पॉइंट है ये और ये वाला एरिया, कब हमें हाइज मार्क करना और कब लोज मार्क करना ये मालूम होना चाहिए। मार्केट की कंडीशन को देखते हुए चलेंगे। यहाँ पर जितना आइडियली हम इन कैंडल्स को मार्क करते हुए चल रहे हैं, हो सकता है जब आप मार्केट में जाओ तो ये कैंडल्स ऊपर नीचे फॉर्म हो। ऊपर नीचे फॉर्म होने का मतलब यह है कि यही आपकी कैंडल्स बुलिश या बेरिश कैंडल होंगी, बट हो सकता है ये कैंडल आपकी बुलिश बन रही है बट लोज ब्रेक हो रहे हैं, या बेरिश कैंडल बन रही है हाइज ब्रेक हो रहे हैं, इस तरह के भी कैंडल्स होंगे। तो हमें यह समझना होगा कि price में कब किस कैंडल के हाइज को हमें मार्क करना है, कब किस कैंडल्स के लोज को हमें मार्क करना है। ये धीरे धीरे आपको समझ में आ जाएगा। पहले आपको समझ में आता है कि कौन से सिस्टम के थ्रू हमें काम करना है या कौन सी चीज़ें ऐसी हैं जो पकड़नी है, किसके थ्रू हमें ट्रेड एग्जीक्यूट करना है, वरना भटकाव बहुत सारा है। ये पकड़ो वो पकड़ो, उसको छोड़ दिया कुछ दूसरा पकड़ लिया, उसको छोड़ दिया कुछ दूसरा पकड़ लिया, है ना। जब पूरे जितने भी वीडियोस अभी तक हमने अपलोड किए ना, आप अगर वीडियोस सारे के सारे वीडियोस को एक एक करके प्ले कर लो, बहुत सारी समस्याएं आपकी ख़त्म हो जाएंगी, बहुत सारी समस्याएं। आप price को धीरे धीरे रीड करना सीख जाओगे। ट्रेड एग्जीक्यूट करना, स्टॉप लॉस, टारगेट, ये सब बहुत दूर की बात नहीं, ये सब छोड़ दीजिए अभी। सिंपल सबसे पहली बेसिक चीज़ क्या है कि price को रीड करना सीख जाओगे। बहुत मेहनत लगती है इन सारे वीडियोस को बनाने में, एक एक पॉइंट को समझाने में। आप कंपेयर करो दूसरे लोगों की वीडियोस से और हम जो आपके लिए हम वीडियोस अपलोड कर रहे हैं इन वीडियोस से, आपको लगेगा कि यहाँ पर जो चीज़ें हम बता रहे हैं ना, पैसे ले करके लोग ये सारी चीज़ें नहीं बताते हैं। तो जब ये सारी अपॉर्चुनिटी आपको मिल रही है, जब इतनी सारी अच्छी अच्छी चीज़ें हम आपको बता रहे हैं, तो आपका ये फ़र्ज़ बनता है कि इन सभी चीज़ों को बहुत ध्यान से पढ़ो, समझो, सीखने की कोशिश करो।
क्लियर है? बेसिक चीज़। बाकी वो वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में हम डाल देंगे, आप उसको जाकर के देख लीजिएगा, बहुत सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। अदरवाइज इन शॉर्ट हमने ये बता दिया कि एक, दो और ये तीन कैंडल्स आप मार्क करो और इनके price लेवल्स को मार्क कर लो। अब ट्रेड को रीड करने की जगह आपको मिल जाएगी कि price को हमें पढ़ना कहाँ से, ढूंढते हैं ना कि एक सिरा हमको मिल जाएगा, वरना प्राइजेस तो बहुत सारे हैं, बहुत सारी कैंडल्स बनी हैं। अब बताइए हम इसमें अगर रीडिंग स्टार्ट करना शुरू कर दें, लीजिए हम सारी मार्किंग्स हटा दें, तो अब आप रीड करो करो कहाँ से करोगे बताओ। लेकिन इसमें होगा क्या कि कोई एक अगर हम कैंडल आपको बोल देंगे ना तो उस कैंडल को मार्क कर लो, अब आपको जगह मिल जाएगी, ओके हमें यहाँ से रीडिंग स्टार्ट करनी है अपनी। जब एक बार रीड करने की जगह आपको मिल जाती है ना तो आसान हो जाता है। अब लाइक यहाँ पर अगर हमें price को पकड़ना है तो ये एक कैंडल हमने मार्क कर ली अपने सिस्टम के थ्रू। अब आप रीड करो, क्योंकि मेन जो काम होता है वो रीडिंग का ही है। यहाँ पर देखिए price ने क्या किया है, एक कैंडल फॉर्म की, जो कि price के ना तो ऊपर की तरफ जा पा रही है और ना ही नीचे की तरफ निकल पा रही है, है ना। इसके नीचे भी price हमारा नहीं जा पा रहा, इस रेंज के अंदर ही फंसा हुआ है। तो क्या हम ये मान सकते हैं कि price अगर हमारा इस कैंडल के ऊपर गया तो मूव अच्छा मिलेगा? और यहीं पर देखिए हमारी हायर टाइम फ्रेम की भी कैंडल है जिसने कि एक Resistance फॉर्म किया है, वो है मेरा 1687.45। आज की जो मार्केट की ओपनिंग है ये हमारे लेवल्स के ऊपर हुई है। ये तो एक स्ट्रॉन्ग निशान होता है किसी भी स्टॉक को ट्रेड करने का। हालांकि फिर भी काफ़ी सारी कंफर्मेशन बचती हैं ट्रेड एग्जीक्यूट करने के लिए, बट फिर भी जब आपको किसी एक ट्रेड को एग्जीक्यूट करना है तो ये एक स्ट्रॉन्ग सिग्नल होता है। ये भी हमको मिल गया। लोअर टाइम फ्रेम पर जब हम आ रहे हैं तो वहाँ पर भी हमें काफ़ी सारे कंफर्मेशंस मिल रहे हैं कि price क्या कर रहा है, कल के सपोर्ट एरियाज के नीचे ये ट्रेड ट्रेड नहीं कर रहा है, कल के सपोर्ट एरियाज पर ये सपोर्ट ले रहा है, है ना। ये देखिए पिन बार बनी, फिर वॉल्यूम्स भी इंक्रीज हो गए इसके ऊपर। जैसे price ने हमारे इन स्विंग्स को अपसाइड की तरफ ब्रेकआउट किया, देखिए यहाँ पर भी वॉल्यूम्स इंक्रीज हो गए, है ना। तो ये स्ट्रॉन्ग निशान होते हैं कि कोई भी स्टॉक जब आपको ट्रेड करना हो तो इतनी सारी रीडिंग्स आपको करनी पड़ेंगी, लेकिन बहुत आसान हो जाएगा, बहुत आसान हो जाएगा काम करना। ये जितना भी आप प्रॉफिट वगैरह जो भी देख रहे हो ना, ये बारह हज़ार, तेरह हज़ार, अट्ठारह हज़ार, कभी कभी होता है वो अट्ठारह हज़ार, बीस, बाईस हज़ार रुपये तक के प्रॉफिट पहुंच जाते हैं। ये तो मार्केट के ऊपर डिपेंड करता है। लेकिन इधर हम लोग देख रहे हैं कि निफ्टी का वो जो बड़ा मूव आया था आज से करीब तीन दिन पहले, उसके बाद से मार्केट पूरी तरह से साइडवेज है, एक नैरो रेंज बना रही है। नैरो रेंज के बारे में भी आपने शायद पढ़ रखा होगा, है ना, कि price की कैंडल्स छोटी होती चली जा रही है, छोटी होती चली जा रही है। ब्रेकआउट होगा जब भी नैरो रेंजेस का ब्रेकआउट होगा निफ्टी में देखिएगा आपके अच्छा मूव देखने को मिल जाएगा। हो सकता है कल ही एक बड़ा मूव आपको देखने को मिल जाए निफ्टी के अंदर। ओके, तो अपना ये वीडियो आज यहीं पर हम लोग खत्म करते हैं। एंड TELEGRAM CHANNEL भी आप मेरा ज्वाइन कर सकते हो। मॉर्निंग में वहाँ पर एक स्टॉक दिया था, हालांकि उसने कोई कंफर्मेशन दिए नहीं बाई साइड की तरफ जाने के लिए, लेकिन वो अगर उस ग्रुप में आप रहते हो तो stocks वगैरह आपको मिल जाते हैं। निफ्टी के लेवल्स हम कोशिश करते हैं मार्क करके दे दें, बाकी वहाँ पर कुछ जैकपॉट जैसा कुछ नहीं होता है। कोई स्टॉक जैसे हम ट्रेड करें या मेरे पास अगर कोई ऐसा स्टॉक है जिसकी के अंदर हमें प्रोबेबिलिटीज़ बहुत ज़्यादा लग रही हैं तो उनका लेवल हम मार्क करके दे देंगे, आपको बाई करना है, सेलिंग करना है, ये वहाँ पर पता चल जाएगा, है ना। तो ये सारी चीज़ें आपको वहाँ पर मिलती रहेंगी। बाकी निफ्टी के लेवल्स तो हम कोशिश करते हैं मार्क करके शेयर ही कर दिया करें। Thanks and we will meet again.